हुआ है चलिए वेरी वेरी गुट एवनिंग है तो हम एक कुछ एक कुशन्स करते हैं जो होमवक में भी दिया था और बच्चों का डाउट भी था तो उसके हिसाब से में एक चीज बताना था मुझे एक पॉइंट बताना था ठीक है अड़्जेस्टिट परचेस के अंदर मैंने फॉर्मूला पहले जो लिखवाया था उसमें पर्चेस रिटन भी कर दिया था तो अड़्जेस्टिट परचेस होता है हमारा सभी से लिख देते हैं इसको साइड देखिए अड़्जेस्टिट परचेस क्या होता है यह ध्यान रखना है इस इकल टू आपका परचेस प्लस ओपनिंग स्टॉक माइनस क्लोजिंग इसमें परचेस रिटन नहीं होता ठीक है इस बात का बस आपको ध्यान रखना है कि इसमें परचेस रिटन नहीं होता इसमें कोई दिक्कत नहीं है और वैसे मैंने क्लास वोल्ड करके रखा था क्यूंकि अब 30 को खतम हुआ है जाके तो अब मैं थोड़ा सा स्पीड करूँ है क्लास का क्यूंकि 30 तारीक तो आपके स्वेल के डिमीशन चल देता तो रिकार्डिंग मिलेगी लाइव मिलेगी सारी चीज़े आपको मिलेगी उसके अंदर आप कर सकते हो है ना चलिए मैंने यह सारे अड्जस्मेंट वकाइदा करा दिया एक सेकिंड दीजेगा मुझे मैं चलिए मैंने उल्दो सारे अड्जस्मेंट करवा दिये हैं लगभग लगभग ठीक है और बीच में कोई आ जाएगा तो सीखना होगा तो यह वाला जो कुश्चंस है आपको होमवक में दिया गया था मिनीमम प्रोविजन और यह अब इसके अंदर एक पॉइंट आ जाता है यह काफी बच्चों का डाउट रहा था के सब्सक्राइब का कैसे करना है देखो आपके पास ना देखो मैं कॉंसर्ट बताऊंगा जो कुश्चं में बहुत तिर्की अज्जेस्मेंट रहेगा वह पूरा हम सोलुशन कर लेंगा और जुसका कम रहेगा ना उसका आप सोलुशन करोगे डाउट होगा उसका मैं डाउट सोट आउट कर दूँगा इस पूरे इस अड्री होगा नहीं हमेसा और जसुमें ट्रायल में तो होगा इन्हीं तो अगर आपको ट्रांसफर जनरे बिदम में देता है तो इसके दो एंट्री होगी कि कि एक तो क्रॉफिटे एंड द्यॉस के डेबिट और डेबिक साइट secondary हो जाएगा हमारा liability के credit site यानि liability site बोल लो या liability credit बोल दिये हमारा हम example भी देख लेते हैं आपको clarity मिल जाएगा है और आपने महनत करना है तभी कुछ बात बनेगा नहीं तो आप बैठे रह जाओगे आप पास्टियर के अंदर पता नहीं चलता बच्चों को कि कब समय निकल गया और कब पेपर आ गया और पेपर में हमने कुछ पढ़ाई नहीं ठीक है तो इस बात का आपको ध्यान रखना स्पेशली कि सपोस्पोस करो मैंने आपके लिए एक एज़ा पी एंडल बना रहा हूं मैं कुछ अपनी मर्जी से डेटा डाल रहा हूं यह हमारा पी एंडल है बाई जीपी आ गया है हां पे मान लेते हैं बीस अजार एंड है टू से सैलरी लिख दिया मैंने एक हजार और टू मैंने यहां स्टेशनरी लिख दिया मान लेते हैं तीन हजार और अब फाइनली हमारा जो प्रॉफिट आएगा निकल के मैं यहां पर नहीं लिखना चाहता तो मेरा यहां नेट प्रॉफिट जो निकल के आएगा वो पता है कितना निकल के बीस में से हम चार को माइनस कर देंगे तो सोला और अर्जस्मेंट में कहता है कि 10% अमाउंट नेट प्रॉफिट का ट्रांसफर टू जनल रिजर्व यह कह रहा है अर्जस्मेंट के अंदर इसका मतलब भया जो आपका जन प्रॉफिट आएगा उसका 10% जनल रिजर्व में जब और यह लिखोगे सोला सो और दूसरा इसी सोला सो की एंट्री कहां कर देंगे हम बैलेंश शीट के लाइबलिटी साइड में और अगें प्रॉफिट आप फाइनल करके निकालोगे डैट इस क्या आएगा बीस हजार और डू आ जाएगा इहां पर क्या नेट बनना था हमारा किसका सर जो यह वाला अर्जस्मेंट थाना इसके लिए यह था तो मुझे सारा कोश्चन कराने की जुरुत नहीं है सिर्फ इस अर्जस्मेंट पर बताना था दूसरा एक यहां पर पॉइंट और आया है कि चैटर जी लून अब चैटर जी ने लून टेकन क किया है कब किया है एक दस को 18% तो यह तो मैंने बताया था डेट के इसाब से 6 महीने का निकालोगे इंटरस्ट यानि आप 25,000 पे 25,000 पे 6 महीने का इंटरस्ट निकालोगे 18% और इंटो 6 by 12 तो होना यह चाहिए आपने लून लिया है तो देयर 25,000 का 18% डिवाइड़े बार भी हो सकता है तो इंटरस्ट है नहीं कहीं भी हैं मैंने चिक कर लिया कहीं भी इंट्रस्ट नहीं है तो यह सारा का सारा आउटस्टेंडिंग माना जाएगा जो की एक एक हिड़न अड्ज़स्मेंट का पार्ट रहने वाला है jest किलियर है सर मेरे पास प्रोर प्रीविएस 14 एडीशन की बुक है जे रमों का चल जाएगी कोई दिक्कत नहीं है चल जाएगी जो भी नई चीजे होगी वो मैं अलग से आपको स्लाइड पे दिखाऊँगा वो मैंनेजिबल होगा ठीक है नहीं ऐसा चुनिए कि आपको दुबारा इन्विस्ट करना है पहले बताईए ये समझ में आ गया जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं उनको जो बच्चे आज जोइन हुए हैं उनको दिक्कत आ सकती है वो पहले सारी अट्जस्मेंट वाली क्लास और कंटेंट में जाके देखिएगा लाइव क्लास से मत देखिएगा कंटेंट में प्रॉपर तरीके से गीवन है ठीक है इस बात का ध्यान रखना है चलिए सर आगे अट्जस्मेंट देखें प्रॉप्राइटर टेकन गूड्स फरनीचर यह वाला शायद कर लिया था हमने राइट तीस सेप्टेंबर को मेनेजर मसीन यह कर लिया था एक अट्जस्मेंट छोड़के नहीं यह करा था हमने है ना यह वाला रहे गया इसमें अट्जस्मेंट चलो यह भी देखते हैं और देखते हैं यह दिया था मैंने हां इसमें कोई डाउट रहा है या अंसर आगे बताईए जिस बच्चे का डाउट है बताओ यह आगे अंसर इसका डाउट रहा तो बताईए जो बच्चे स्टार्टिंग से है अगर डाउट रहा तो बताईए आप और जो मैंने वर्टसप नंबर कंटेंट में दिया हुए वहां आप बेजेंगे प्रॉपर सुलीशन मिलेगा आपको एक यह डाउट हो गया था बच्चों का यह मैं पूरा कोशन कर देता हूं ठीक है हुआ है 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 हुआ है है हुआ इसको साइड कर देंगा जैसे जैसे जूरत पड़ेगी हम देखते जाएंगे वस आपको फोकस करना है बैले इंशीट भी यही बना ले ठीक है यह रहा है यह बैले शीट है किसी बच्चे को अगर वीजुल ना हो तो बताना कोशन मैं भी दिखाऊंगा वैसे तो और यह ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ठीक है चलिए कुश्चन पर दिखाने का काम कर लेते हैं यह थोड़ा इधर हो जाएगा यह उपर हो जाएगा ठीक है बने ही हमारे पास और अर्जस्मेंट लास्ट में दिखेगा मैं बढ़ा करके दिखा तूँ आपको और मैं हर बच्चों को एक ही बात सजेस्ट करता हूं कि आपना बुक ले लीजिएगा भरही आपके पास पुराना हो नया हो इतना मैटर नहीं करता लेकिन आप बुक ले लेंगे तो उससे फा पाइदा होगा कि जो मैंने छोटे-छोटे कोश्चन यहां लिखे वे हैं कि यह आपको प्रॉपर दिखे जाएगा ओपर एड़्जेस्टेट परचेस दे रखा है मैंटर नहीं करता थोड़ा बड़ा कर दिया मैंने ठीक है दिख रहा है कि आप सभी को कोश्चन बताइए कमीशन डेट वाला उस वह भी करेंगा आज हम कोश्चन करेंगे ऐसी बात नहीं है इसमें बताइए कोश्चन दिख रहा है आपको क्या हम स्टार्ट करें कोश्चन सिर्फ अमाउंट देखना है आपको दिख रहा है question ठीक है चलिए यहां भी बच्चों को दिखी रहा होगा amount देखना है थोड़ा manageable करना पड़ेगा भई ठीक है यह है तो सबसे पहले हम न adjustment को पढ़ लेते हैं एक्जाम कैसे attempt करना है वो भी मेरे साथ साथ देखते जाना पहला adjustment closing stock का यह होगा machinery इतने का था purchase so in the purchase machinery एकाउंट पांच हजाद ठीक है मसीनरी पर अजस्मेंट है कमीशन धाई परसेंट चलो सेल्स पर अजस्मेंट है इन्वेस्मेंट पर अजस्मेंट है राइट ऑफ बेड़ेट्स डेटर पर अजस्मेंट है डेप्रिशेट बिल्डिंग पर अजस्मेंट है मसीनरी और फरनीचर पर अजस्मेंट है प्रपेर ट्रेडिंग तो हमें आइडिया लग गया है सबसे पहले capital दे रहे हैं आपका आठ लाग डेट इस यहां लिख देते हैं कैपिटल और एट लैग ठीक है इसके बाद ड्रॉइंग है 60,000 तो यहीं से माइनस कर देते हैं लेस ड्रॉइंग 60,000 देखो मैं शॉट फॉर्म में यूज करूँगा लेकिन आपने नहीं करना एक्जाम में यूज इसके बाद ओपनिंग स्टॉक दे रखा है आपको और क्यूंकि कुश्चन में अब परचेस को एक बार फोकस करने ला हैं ओपनिंग स्टॉक लिखने से पहल 75,000 ठीक है इसके बाद आगे क्या दे रखा है आपको परचेस 15,95,000 और परचेस हमेशा अंदर लिखना है 15,00,000 थोड़ा छोटा छोटा हो गया लेकिन देख जाएगा और नोटिंग आपको PDF मिल जाए करेगा हमारा ना मैं देख रहा हूं नोटिंग में टाइम चला जाता है तो मैं PDF दे दिया करूँ आपको इसके बाद फ्रेट अन परचेस तो सर्फ फ्रेट की बात आ गए तो डायरेक्ट ही हो गया तो फ्रेट अमाउंट क्या है 25,000 नेक्स क्या दे रखा है बताईए वेजिस में यहीं आ जाएगा बताओ कितने अमाउंट का है कितने 66,000 और क्या दे रखा है हाँ वेजिस आपका 11 मंत का है तो यह भी अजिसमेंट देखो मैंने बताया था तो 66,000 अगर आपका 11 मंत का है तो यहां लिखेंगे आप 66,000 और 11 महिने का है क्योंकि तो अगर 66,000 रुपए आपका 11 महिने का है वह भी फैब तक का तो एक महिने का बनता है 6000 तो एक महिने का आउटसेंडिंग रहा होगा तो इसके अंदर आउटसेंडिंग एड कर दोगे 6000 और यह हो जाएगा हमारा 72,000 और यह 6000 जो आउटसेंडिंग है यहां पर सामने किया अज्जस्मेंट समझ में आया आपको अज्जस्मेंट बताईए अज्जस्मेंट में कोई डाउट है जो मैंने किया ठीक है चलिए आगे देखते हैं इसके बाद सेल्स है 23,000,000 तो बाइस सेल्स 23,000,000 ठीक है इसके बाद सेल्स के बाद सेल्स के बाद सेल्री दे रहा है 1,400,000 तो सेल्री पी एंडल का पार्ट है और मैं मानके चलता हूँ इसके बाद मेरा पी एंडल स्टार्ट हो जाएगा तो सेल्री दे रखा है 2 सेल्री एक लाग चालिस, next क्या है तो इस पे भी adjustment नहीं था तो अंदर ही लिखूंगा postage कितने का है 12,000, ठीक है, next क्या है अगला है हमारा miscellaneous नहीं printing and stationary, तो ये भी धरी आएगा amount क्या है 18,000, कोई adjustment है नहीं, इसके बाद miscellaneous expense, क्या होता ये छोटे मोचे खर्चे, कितने है ये, 30,000 रुपए, इसके बाद creditor liability है, तो यहाँ लिख देते हैं, creditor amount और 3,000,000 रुपए, इसके बाद investment assets है, that is यहाँ लिख देते हैं, investment amount एक लाख एक लाख है, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं, यह asset है, और यह liability है, इसके बाद discount receive, that is income, तो यहाँ लिखेंगे buy side में, buy discount receive 13,000, इसके बाद 15,000 इसके बाद debtor assets है, adjustment था, तो इसके अंदर लिखेंगे, amount 2,50,000, इसके बाद चलो, bet debts bet debts trial में है, तो simple सी बात है, खर्चा है, two bet debts two bet debts 15,000, इसके बाद provision for bet debts, क्योंकि trial में है, तो यह इधर आ जाएगा, pfd कितने, 8,000 book में, मैं अगेन कह रहा हूँ कि वो न, minus plus करते हैं, तो आपको उसमें tension निलेना, आपको इसी तरीके से करना है, आपका match होगा, definitely होगा, ठीक है इसके बाद हमने देख लेते हैं, ये भी देख लिया, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, यहां तक हो गया building कितने का है, 3,00, तो building लिख देते है, adjustment इस पे भी है 3,00, machinery पे भी है 5,00, furniture पे भी है, depreciation furniture कितने का है, 40,000 यानि 40,000, commission on sales 45,000, इस पे भी adjustment है तो two commission 45,000, ठीक है इसके बाद interest on investment 12,000, income है ये, तो by interest on investment 12,000, वैसे इस पे भी adjustment होगा, शायद देखेंगे insurance का expiry date दे रखा है, year यानि 31,7 तो sir इस पे भी adjustment है insurance पे, बताया नहीं है लेकिन internally adjustment बन जाता है इस पे अरे क्या लिए, इसको उपर ले जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है थोड़ा नीचे देखे, insurance कितने का insurance 24,000, यहाँ पे प्रिपेड जो भी निकलेगा हम देख लेगे, ठीक है न, इसके बाद bank balance डेड़ लाख है, तो सीधा bank लिख दिया मैंने, हाँ एक लाख पचास अजार, यह मैंने सारा item ट्रांसफर किया, exam में भी आपको ट्रांसफर करना, और adjustment पहले आपने पढ़ लेने, उससे फाइदा क्या मिलेगा, कि मैं बार-बार नहीं पढ़ रहा हूं, और same as it is page रखना है आपको आमने सामने, ताकि आप फटा-फट कर पाओ, चलिए, अब आ जाते हम adjustment करने को, पहला closing stock है, तो सबसे पहले इधर आ जाएगा, trading में by closing stock, और secondary, ध्यान दीजेगा, कहता है, machinery 45,000, purchase, 1,10, 20 को, so as a purchase, जिसको purchase में show किया गया है, freight paid on machinery 5000, which include in freight, यानी simple सी बात क्या कहना चाहरा है, question में, कि हमने न एक machinery, पहले हमारे पास old, हमारे पास दो चीजे गीवन है, एक तो आप ध्यान दो, हमारे पास यहाँ पर purchase है, जो भी x, y, z, और यहाँ freight भी है, और एक balance sheet के अंदर हमें machinery भी दे रखा है, आप कहता है, हमने जो machinery खरीदा है, उसके आगे specific date गीवन है, तो इसका मतलब जो नई machinery खरीदा है, आपने, उसके उपर उतने दिन का ही डैप लगना चाहिए, जिस हिसाब से वो है, पहली बात, दूसरी बात, जो machinery खरीदा है, अगर आपने machinery में ना जोड के, आपने गलती से इसे purchase में जोड रखा है, तो यहाँ से क्या कर देना चाहिए, minus, और इसमें जाके क्या कर देना चाहिए, और जब कभी भी हम नई machinery खरीदे हैं, तो उसके होपर होने वाला सारा खर्चा, वो machinery का ही पार्ट माना जाएगा, जबकि question कह रहा है, इस पर freight जो लगा हमने freight में एड कर दिया, तो भी है freight भी गलत हो गया हमारा, तो ऐसे situation में क्या क्या होगा, एक तो हमारा purchase से minus हो जाएगा machinery, और कितने रुपे का purchase में जुड़ा हुआ था हमारा, 45,000, और एक freight में से भी minus हो क्योंकि freight हमारा कितने का था, 25 का, जो हमारा था, वो था 25 का, कितने का freight है, नहीं, पहले 25 का था, और उसमें से less कर दोगे freight, कितने 5, क्योंकि यो machinery पे, ultimately ये 20 का हो जाना है, और machinery को तो देखेंगे, जब इसको 20 का हो जाना है, तो हमारा machinery जो है, ये गलत होगा, क्योंकि वो सारी चीजे वहाँ जुड़ गई, तो यहाँ पे नहीं आया होगा, तो यानि 45 और 50 अजार का machinery में add और होगा machinery, पचास अजार, और जिसके उपर depreciation हम पूरा साल का नहीं लगा सकते, because इसके उपर depreciation लगाने के लिए, आपको date given है, कि एक दस 2020 में खरीदा है, तो इसके बाद 6 महिने का इस पे डैप लगेगा, और 22 वाले पे पूरे साल का लगेगा, जब depreciation लगाएंगे तब देखेंगे, ठीक है, इसके बाद हम आजाते हैं अगले adjustment पे, commission payable, 0.5% on sales, जितना भी sales था, उसके उपर 0.5% commission pay करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें एक adjustment करना पड़ेगा, कौन सा सर, investment, कहता है भीया, investment हमने 10% profit पे बेच दिया, और जिसको हमने sales मान रखा है, यानि ये investment आपने sold कर दिया है, कितना बेचा है, पूरा investment sold कर दिया, तो investment तो 0 बचिया, और आपने इसको sales मान लिया, तो भीया, sales में तो नहीं होना चीए, investment, तो यहां से less करो investment, और कितने का बेचा है आपने investment, 10% profit, यानि एक लाग का समान, एक लाग दस अजार में बेचा है, तो मतलब सर, आपका sales जो था, वो ultimately 22 लाग का बना, अब जो 10 अजार का लिया, मुनाफ़ा तो P&L के credit में होना चीए, by profit, कितने का, 10,000 का, ठीक है, अब देखें, यहां से हमने कितना minus कर दिया, एक लाग तो credit हो गया, और यहां से हमने एक 10 minus कर दिया, तो क्या हो गया, debit हो गया, तो debit एक 10 और credit कितना, एक लाग और एक credit यहां, तो यह हमारा match हो है, ठीक है, बताइए किसी बच्चे को इसमें doubt है, clear रही है, सर, adjustment to side कैसे जाएगा, adjustment to, only trial balance में दिया है न, नहीं, trial balance में अगर date और percentage दे दे, तो हमेशा वहां पे 2 side जाता है, वो भी एक adjustment ही होता है, हमारा, यह मैंने कहा था आपको, ठीक है न, बढ़ जाया आगे आप बोलें तो, सर, wages का, wages तो अभी आया नहीं है, अच्छा, wages का point doubt में है, मैं wages का अभी clear कर देता हूँ, wages क्या कहता है, देखो, बड़ी simple सी और serious सी बात है, हम जो अपना P&L बनाते हैं न, यह बनाते हैं, हम 12 महिने का, अगर मैं कहूं कि मैंने यहाँ पे 11,000 रुपे दिखाया है, वो भी 11 महिने का, तो अगर मैं अपने P&L में 11,000 रुपे कोई भी point दिखा रहा हूँ, जो कि 11 महिने का है, जबकि P&L कितने महिने का बनना चाहिए, 12, इसका मतलब 1000 रुपे और P&L में दिखाना है, के नाम से और यही 1000 रुपे आपका चला जाएगा balance sheet के liability में, वो ही काम मैंने यहाँ पे किया हुआ है, क्योंकि wages क्या कह रहा था, यहाँ पे आप देखिए का 11 महिने का wages दिखा रहा है, और 66,000 है, तो अगर मैं 66,000 को 11 से divide करूँ, that is आजाएगा हमारा 6000 और यह 6000 एक महिने का बकाया होगा, जो कि मैंने wages में add कर दिया है, और दूसरी entry कहां दिखा दिया है, मैंने balance sheet के liability side, ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अब commission बोलते हैं, commission कहता है भी है, धाई परसंट दो sale पे, तो sales जो हमारा है, वो 22 लाग है, तो अगर मैं commission निकालू, तो commission 22 लाग पे निकलना चाहिए, that is आपका 2.5% निकालोगे, तो 55,000 आएगा, जबकि आप commission देखोगे, already recorded 45,000 रुपे, तो हमें और add करना होगा, outstanding commission के नाम से, that is 10,000, तभी तो जाके, ये बनेगा 55,000, और 10,000 अभी तक payment नहीं हुआ, तो outstanding commission के नाम से, liability में आ जाएगा 10,000, देखिए, adjustment 1 हो गया, 2 हो गया, 2 का भी depreciation का part pending है, 3 हो गया, 4 हो गया, आगे कहता है, right of 1000 रुपीज, bed debts and 5% create on debtor, तो सबसे पहले, यहाँ minus करेंगे, bed debts, कितने का bed debts minus है, 10,000 का, तो हमारे पास बचा, 240,000 के, 240,000 के, अब इसमें से minus क्या करेंगे, PFD, that is आपका कितने percent है, 5%, तो इसका 5% निकालोगे, तो क्या आएगा, 12,000, अब 12,000 रुपे, इसका 5% आगया, अब जो हमारा यह bed debts है, उसको हम यहाँ भी दिखाएंगे, एक तो bed debts यहाँ दिखा देते हैं, कम space है, bed debts, that is आपका 10,000, और जो यह वाला हमारा provision है, इस provision को, हम profit and loss के debit में ही दिखाएंगे, क्योंकि यह कहां गीवन है, हमें adjustment में गीवन है, तो मैं इसको यहाँ दिखा देता हूँ, किस नाम से दिखाऊंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे दिखाऊंगा, P F D, that is आपका 12,000 रुपे, ठीक है, थोड़ा सा size reduce कर देते हैं, आपको पूरा दिख जाएता कि, और थोड़ा सपन का size भी छोटा हो जाएता हूँ, फिर से देखो क्या किया, सबसे पहले bed dates minus किया, फिर provision minus किया, यह bed dates भी P&L के debit में चले गया, लेकिन इसको हम एक नया नाम दे सकते हैं, जो कि क्या होता है, further bed dates, उसके provision था, वो P&L के debit में चला गया, ठीक है, अगला कहता है, depreciation building पे 5% लगाई है, ठीक है सर, less कर दीजे, less कर दीजे, depreciation 5%, तो 5% कितना होगा, 75,00, है ना, के लिए, double entry भी कर देंगे, उसके राद कहता है, machinery पे 10% लगाई है, तो सर, machinery की बात, थोड़ी कहानी बिगड़ गई, सर, machinery के अंदर, machinery एक तो हमारे पास है, कितने का, 5,00,000 का, इस पे लगेगा, पूरे 10%, that is, 50,000 रुपे, और एक machinery, जो की बाद में लिया गया, that is, 50,000, इस पे लगेगा, 10%, और वो भी, 6 महिने का, देट इस आपका, पच्चिस सो, तो टोटल डेप्रीशेशन, 52,50 हो जाएगा, यानि, 5.5,00,000 पे, हम अगर, डेप्रीशेशन, माइनस कर दे, एचे करते हैं, माइनस डेप्रीशेशन, तो ये डेप्रीशेशन आएगा, 52,50, आप इस बात का, ध्यान रखेगा, सुरी, 52,500, ठीक है, इस बात का, ध्यान रखेगा, सारे डेप्रीशेशन, मैं खट्टाई लिख दूँगा, यहां पे, एक साथ जोड़ के, ब्रैकेट में, ऱट्टाई है, अब कर दो कर दो कर दो कर दो कि में एक बार दोबारा कर देता हूं जो को कि मैं री फ्रेश करने जा रहा हूं जा रहा हूं हम आटे हैं फाइनेंशिट टेक्ट लाप्स देखे clear आ गई साइद अब भी चला गया था screen अब hopefully आपको आ गया होगा ठीक है now clear है सारे चीज़े ठीक है अब आगे कहता है कि machinery के बाद furniture पर भी 10% लगाई है तो यहाँ minus कर देता हूँ depreciation फर नीचर पर दस पर्संट डेट इस फूर के अब मैं टोटल अब depreciation कितने होगे एक दो तीन अब हर किसी का depreciation यहां लिख देते हैं कि सटू depreciation और मैंने ब्रैकिट में लिख रहा हूँ आपने क्या करना सभी का डेप अलग अलग करके दिखाना है तो पहला डेप क्या था 75 के मेरे पाद स्पेस की कमी है स्वरी 7500 पहला डेप है 7500 दूसरा डेप है 52500 और तीसरा डेप होगे हमारा 4000 यह टोटल इखटा करके हम दिखा देंगे बाद में खीक है अब एक adjustment रहे गया यहां से लेकर यहां तक तो इसका मतलब यह है तो 12 महिने का इसका मतलब 24000 जो दे रखा है यह 12 महिने का है और इसको तीन महिने आगे चले है क्योंकि अप्रिल के बाद मई जून जुलाई तो इसमें तीन महिने का प्रिपेड रहा होगा देट इस कितने हो जाएंगे हमारे 6000 और इस 6000 को माइनस कर देंगे किस नाम से प्रिपेड के नाम से 6000 और इसी 6000 को हम assets में दिखा देंगे प्रिपेड इंसॉरेंस 6000 यहां पर आजम्शन भी दोगे कि हम यह मान के चल रहे हैं यहां पर डेट मेंशन नहीं है यहां पर यह मान के चल रहे हैं कि जो हमें इंसॉरेंस दे रखा है यह बारा महिने का ही है यह लोगी ठीक है बुक में चेक कर लीजिए को एजम्शन वगएरा ले रखा है कि इन्होंने कि सेम है कि यारतालिस सो आठजार हमारा टाइम देखें एक बार कब कहता है यह कब तक का यह अच्छा 31 साथ है अप्रेल मई जून और जुलाई चार महिने हो जाएंगे यह ध्यान मैंने नहीं दिया यह चार महिने हो जाएंगे तो देट इस आपके कितने हो जाएंगे यह तो यह आठ हजार और हेयर भी आपका आठ हजार ठीक है अब फटाफट से मैं टोटलिंग का और प्रोसिजर कर देता हूं सारा तो सर बाइस लाग का यह हो गया इसके बाद यह भी हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया और चौबिस में से आठ गये तो माइनस आठ सोला पी फटी बगरा दिखा दिया डेप्रीशेशन एड कर देते हैं सेवेंटी फाइब सिक्स्टी फॉर ठीक है सबसे पहले हम ट्रेडिंग का प्रॉफिट निकाल ले बाइस लाग इस दो लाग पच्छेस हजार 24 च्विस पच्छेस कि चोबेस 25 कि 2 क्या जाएगा हमारा ग्रॉस प्रॉफिट अटेगर माइनस 75,000 हजार में लिसन हजार है कि रिजस में याज़ार आठ हजार और यही क्या बन जाएगा बाइ ग्रास प्रोफिट 7,8,000 प्लस 15,000 प्लस 8,000 प्लस 12,000 प्लस 10,000 7,50,000 7,53,000 मैं थोड़ा उपर कर देता हूं दिखाने के लिए अरे यह तो बहुत उपर चले गया चलिए चलिए 7,50,000 यहां लिए देते हैं 7,50 अब इसमें से माइनस कर देते हैं माइनस 10,000 माइनस 41,000 माइनस 12,000 माइनस 18,000 30,000 माइनस 15,000 माइनस 55,000 माइनस 16,000 12,000 माइनस 64,000 यह आगे 38,000 3,80,000 चेक कर यह नेट प्रॉफिट 3,81 अब इस नेट प्रॉफिट को हम एड़ कर देंगे वापस अब हमारा उपर का काम नहीं है तो नीचे लिए आते हैं एड़ नेट प्रॉफिट 381 चलिए प्लस प्लस आठ लाग माइनस में 60,000 यह आगे 11,21,000 इसका टोटल कर लेते हैं और इसका टोटल कर लेते हैं प्लस में 6,000 प्लस तीस तीन लाग प्लस गस अज़ा टोटल आगे 14,37,000 इधर भी टोटल कर लेते हैं यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा होजपुट बारा माइनस करोगे तो दो लाग तीस अठाईस हजार इसहत्तर सो माइनस करोगे तो दो लाग पानवे पान सो पांच पचास में से बावन माइनस करोगे तो चार लाग सत्तानवे पान सो 36,000 यह मैंने कर दिया ठीक है टोटल चेक कर लेते हैं दो लाग 28,000 2,92, 500 कर आऐ सबस्क्राइट हैं पाम नाच उननचस शैतरसो 36,000 तेलनाख 8,000 गड़ब charter से हैं डो लाक तो लीजिए यह कुस्चन हमारा हो जाता है डन यहां पर एक पीच पर सारा दिखा देते हैं बताईए किसी बच्छे का डाउट कोशन तो आपके पास होगा बुक में सर मोंगा के पूरे हाँ मैं पूरे इलिस्ट्रिशन जितने भी मेन अड़्जस्मेंट है वो मैं सारा ही करा हूँगा जो आपके बताने लाइक होगा वो बता देंगे जो अड़्जस्मेंट कराने लाइक होगा वो कर लेंगे ठीक है क्लियर रही कोशन पूरा जो आपके बता हूँगा